जिस्टार्च के बाषी जैसे हम लेके चले ना ऐसे चले जहेंगें अजिये अभी उप्याट करें भाट जिस्टिर्स भलीशा पगड़ लेंगे चाहत में रख लीए अधन लगा अरिश्वा का है सु जनाब इस वक्त हम मौझूद हैं बिर्ड्स वाले एरिया में और अगर आप लोगों ने मेरे लास्ट विलोग नहीं देखा तो जल्दी से जाकर वह वला विलोग भी जरूर देखकर आए इस वक्त हम आ चुके थे बिर्ड्स वाले सेक्शन के अंदर और हॉल के अंदर आ उनका बसनी चल रहा था को ठाख़ए लेके लहना बहुत जोड से काटते हैं तो हमने बच्चों को बता दिया था कि भाई इनको फ्री मत करें त्स तरह से थी तैसरा वाला देखें वहां कोने में चुपा बैठा है और वह भी जो है वहां आने की कोशिश कर रहा था था और अच्छा जी अब देखें यहां पर ना बर्ड्स आना शुरू हो गई थी साथ-साथ यहां पर ना सबसे पहले तो नोंने तीन अज़त तोते बठाई हुए थे मकाओ जो के ना बहुत ही ज्यादा प्यारे थे और माशालला माशालला से इतना बड़ा बड़ा सा तो मकाओ का साइज होता है खैर यहां आगे जाकर हम बच्चों के हमारी मुलाका तो गई थी एक अदर चिंपैंजी से जो कि यहां पर बैठे हुए थे और हमारे बच्चों ने चिंपैंजी के साथ भी बड़े मज़े से फोटो शूट कर वाया फिर आगे गए हैं तो यहां पर यह मिठू साहब थे जिनकी ना आखें बंद थी और यह जो हैं वो कुछ सोच रहे थे या नीम ख्वाबी कहले हैं या किसी उसमें मसरूफ थे दूसरे जो मिठू साहब थे ना वो अपनी चौँच खुजवा रहे थे किसी और से और यहां तीसरे जो हैना यह मकाओ थे इन तीनों को बिचानों को पिंचरों में बंद किया वा था बाकी सारे जो तोते थे ना बड़े बड़े से वो आजाद खुले गूम रहे थे लेक पिंचरों में बड़े से जी हाज इनको कहते हैं ना सुर्खाब के पर लग गए हैं वो यही होते हैं इतना खुबसूरत इनका कलर था और इनको देखें आप तो आप वाकी में आपको ना नजर आती है अल्लह की शान कितना खुबसूरत इसको अल्लह ताला ने कलरफुल ब बहुत खुबसूरत कलर जो है ना वो सुर्खाब के पास मौजूद है पिर यहां पर ना यह कदर बर्ट खड़ीवी थी पता नहीं इसको क्या कहते हैं मुझे नहीं पता स्टॉर के क्या है वर्टेवर लेकिन बहराल बहुत ही खुबसूरत परिंदे थे जो के अंदर प्रणे की लोग यहां मौजूद थे बच्चे भी आंदर मौजूद थे और पिक्चर्स वगईरा ले रहे थे इसके चार्जिस थे 300 ऐचिंग यह 200 रुपीस इसकी फीज ती और यहां आप वो पे करके फिर आप यहां अंदर आ सकते हैं और पिक्चर्स वगईरा क्लिक कर स तो वो कुछ मुझे हज़नी हुई थी बात तो इसलिए मैंने अपने बच्चों से माज़रत कर ली थी और उनको मैंने अंदर जाने नहीं दिया था इस वाले एरिया में हम आये तो यहां पर ना यहां भी सारे पैरिट्स थे और बहुत ही खुबसूरत पैरिट्स थे और य यहां पर यह जो मकाओ थे यह उस्ट्रेलियन पारट थे और यह जो है ना सेप खाने में मस्रूफ ते पर खैर थोड़ा आगे गए तो यहां पर कुछ हैंस्टर बैठे हुए थे और यह इतने प्यारे थे माशाला माशाला से के मेरा दिल कर रहा था कि एक दो जा मैं मेरी नॉलज में जाफा होगा अगर मैं कुछ गलात नाम ले लूँगी तो फिर अच्छा नी होगा जयाती हो जाएगी इस बिचारे के साथ तो बारहल मुझे इनका नाम नहीं पता और यह भी आप गले में हैंक करके खड़े हो सकते थे लेकिन इसका जो वजन था वो काफ प्रिंट बर्ड्स थी और यहां पर ने एक पीकॉक था बहुत खुबसूरत और पीकॉक के नीचे से आप देखेगा बड़ी मज़ेदार चीज ना आपको निकल के नजर आएगी जुसको देखकर ना हमें भी बड़ी हसी आ रही थी अभी थोड़ी दिन में आप देखेग पीकॉक के नीचे से ना क्या बरामद होने वाला है यह देखें यह आग्या चोटा सा एक प्यारा सा मुरगा यहां देखें यहां पर एक चोटी सी लिजर्ड भी मौजूद थी और मैं अपने हजबन से कह भी रही थी कि यह ना शीशे के अंदर है ना तब तक बहुत अच्छी लग रही है अगर यह आपके सामने आपके घर में दिवार पर चिपक जाए ना तो लिटरली आदी खवा इस यह था मेरा एक व्लॉग जो मैंना आज आप लोगों के साथ शेयर किया पार्ट टू आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक जरूर कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं अपना बहुत सारा ख्यार रखिएगा दौाओं में याद रखिएगा अल्ला हाफिस